वेलकम बैक दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग Poco X3 का स्मार्टफोन देखने वाले हैं और Poco X3 का क्या-क्या स्पेसिफिकेशन होगा और यह इंडिया में कब लॉंच होगा A to Z जानकारी वीडियो में लास्तक बने रही है हम लोग अच्छे से गेन करेंगे तो सबसे पह स्नेपड्राइगन कोलाइम कोम का प्रोसेसर है इसका डिजाइन को साबको इस प्रकार का दिख जाएगा देख सकने हैं पोको की ब्रैंडिंग की गई है और इसका डिस्प्लेइश 6.67 इच फुल एच डी LCD डिस्प्ले अविलेबल और 3.5 का हेड जैक पॉन भी अविलेबल और पावर बटन पर ही फिंगर प्रिंट सेंसर एवलेबल है और इसका फ्रन्ट कैमरा 20 मेगा फिक्सल का है और इस फोन में 64 मेगा फिक्सल प्लस 13 प्लस 2 MP प्लस 2 MP का चार कैमरा विट फ्लेश लाइट के साथ एवलेबल है और 240 हटर्ज टच सेंप्लिंग रेट आनि की इसका refresh rate है आने की कोई भी working कर रहा है देख सकते हैं जिस परकार से refresh rate का main meaning क्या हुआ चलिए बैटरी लाइफ चानेंगे जो कि एक लंबे टाइम के लिए सुदा प्रोबाइट करेगी और चलिए गेमिंग से रिलेटेट देख लेखते हैं इसका प्रोसेसर कितना अच्छा स्मूसली वर्क कर रहा है और डिस्प्ले का refresh rate इसमें मज़े की बात यह है कि इसका refresh rate खुद वाईज खुद चेंज होता है जो कि इंडिया का अगर आएगा इंडिया में तो यह फर्स्ट फोन ऐसा होगा जो कि अपने गेमिंग के टाइम 120 हटर्ज वर्क करेगा और अनदर टाइम अनदर वर्क के टाइम 6 हटर्ज का तरह वर्क करेगा ताकि आपका बैटरी लाइफ से वह सके तो चलिए कैमरा टेस किप्शन में लिख दूंगा वन वाई वन आप वहां से देख सकते हैं 6GB RAM और 128GB storage इस फोन में आपको एवलेबल हो जाएगा और यह Android बेस 10 पर होगा यह फोन और इसमें liquid cooling system technology 1.0 प्लस copperhead पाइप येट ग्राफ येट एवलेबल है तो आई होप कि दोस्तों आपका डाउट किलियर हो गया होगा कि Poco X3 phone के साथ आपको क्या-क्या मिल रहा है और 30W का fast charger भी इस phone के साथ आपको एवलेबल कराया जाएगा जो कि quick fast charging में आपकी support करेगा I hope कि दोस्तों वीडियो पसंद आए होगी तो इसी परकार की latest video के लिए चैनल को subscribe कर लें thanks